हेलो स्टूडेंट्स, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज का हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22, जिसके अंतर्गत हम कवर करने वाले हैं अध्याय 5 लोक वित्त। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान समझते हुए चलिएगा। देखिए, हमारा जो छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 एवं बजट 2022-23 की बुक आपके नजदीकी बुक डिपो में अवेलेबल है। इसके साथ साथ आप इस बुक को ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकता है। हमारे CGPSC e-pathshala mobile app में जाकर के आप इस बुक को ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। ये बुक आपको फ्री होम डिलीवर कराई जाएगी, यानी कि किसी प्रकार, किसी प्रकार का कोई भी अतिरिक्त डिलीवरी चार्ज नहीं लिया जा रहा है। आप हमारे CGPSC e-pathshala mobile app में जाकर के ऑनलाइन ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं, जो आपको आपके घरों तक फ्री होम डिलीवर कराई जाएगी। ठीक, नेक्स्ट देखिए, यहां पर जो है आपके हमारे इस छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण वाले बुक में कुछ करेक्शन है। आपको मैं क्लास 1 से ही, जब हमारा छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण का जब अध्याय 1 आया था, तब से आपको ये करेक्शन बता रहा हूं। हमारे छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण बुक में कुछ करेक्शन है। इसे हर क्लास में बताए जाने का मुख्य उद्देश्य यही है ताकि कोई भी स्टूडेंट कभी भी इस आर्थिक सर्वेक्षण वाला कोई भी रैंडम वीडियो उठा करके देखे तो उसे यह करेक्शन दिख जाए और वो उन अपने पुस्तकों में इन करेक्शन को करेक्ट कर ले। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। देखिए, अध्याय 5 लोक वित्त, ध्यान समझिएगा। इस अध्याय 5 लोक वित्त में बजट 2021-22 के आंकड़ों को बताया गया है। बजट 2021-22 जो कि पिछले साल पेश हुआ था, इस साल कौन सा बजट पेश हुआ है? बजट 2022-23। इसका ही वीडियो हम पहले कवर कर चुके हैं कुछ महीने पहले जब बजट आया था तब। ठीक, देखिए, पिछले साल जब आपका बजट पेश किया गया था बजट 2021-22, तब उस समय इस बजट में जो भी आंकड़े बताए गए थे वो अनुमानित आंकड़े थे। इस साल के आर्थिक सर्वेक्षण में उस अनुमान, उस अनुमानित आंकड़ों में संशोधन करके संशोधित आंकड़े बताए गए हैं इस बजट के। जैसे कि इस साल जो आपको बजट पेश किया गया है बजट 2022-23, इसमें भी इस समय आपकी सरकार जहां जहां पर जो जो खर्च करना चाह रही है उसके अनुमानित आंकड़ों को दर्शाया गया है। अब सरकार इस वित्तीय वर्ष में वर्ष में जो है आपके खर्च करना प्रारंभ करेगी, तो उसके बाद जो आपकी सरकार ने जो अनुमान लगाया था हो सकता है उससे ज्यादा खर्च हो जाए, तो उसमें संशोधन करने की जरूरत पड़ेगी। तो इस साल का बजट है जो आपका 22-23, अगले साल आने वाले आर्थिक सर्वेक्षण में इस साल के बजट के अनुमानित आंकड़ों में संशोधन करके अगले साल संशोधित आंकड़े पेश किए जाएंगे। उसी प्रकार से ये जो आपका बजट है ये पिछले साल के आपके बजट के संशोधित आंकड़े हैं। ठीक है, ध्यान समझिएगा। बजट 2021-22, बजट क्या होता है? आय और व्यय के लेखा जोखा को बजट कहा जाता है। ठीक है, आय और व्यय के लेखा जोखा को बजट कहते हैं। यह है आपका आय यानी कि प्राप्तियां और यह है व्यय। ठीक, बजट 2021-22 में सरकार को जो आय हुई, जो प्राप्तियां हुई, वो थी आपके संतानवे हजार एक सौ पैंतालीस। ठीक है, संतानवे हजार एक सौ पैंतालीस करोड़ रुपए, जबकि सरकार से, सरकार के पास से कुल व्यय हुआ संतानवे हजार एक सौ छह करोड़ रुपए।
ठीक है, अब देखिए ये जो आपके आय है, जो प्राप्तियां है, इसे फिर दो पार्ट में क्लासिफाइड किया गया है, राजस्व प्राप्तियां, पूंजीगत प्राप्तियां। उसी प्रकार से व्यय को दो पार्ट में बांटा गया है, राजस्व व्यय, पूंजीगत व्यय। अब ये होता क्या है इसे थोड़ा सा ध्यान समझते हुए चलिएगा। तीन आपको वर्ड बता रहा हूं, वो काफी इंपॉर्टेंट है, उससे आपका इन सभी का पूरा डेफिनेशन आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए, एक है आपका वित्तीय देनदारियां, वित्तीय देनदारियां। दूसरा है आपका परिसंपत्ति, परिसंपत्ति, और तीसरा है उत्पादन कोटि की परिसंपत्ति, उत्पादन कोटि की परिसंपत्ति। अब ये होता क्या समझते हुए चलिएगा। वित्तीय देनदारियों यानी कि पैसे का लेन देन, पैसे का लेन देन वित्तीय देनदारियां। परिसंपत्ति यानी कि संपत्ति, प्रॉपर्टी, एसेट्स। उत्पादन कोटि की परिसंपत्ति, इसे मैं आपको एक एग्जांपल से बताऊंगा, क्लियर हो जाएगा। जैसे कि मान लीजिए आपके पास एक आपकी जमीन है, खाली पड़ी हुई जमीन है जो आपकी है, ये क्या हुआ, आपकी परिसंपत्ति। उसके ऊपर आपने एक इमारत बना दी जिसमें आपने दस कमरे बना दिए और दस के दस कमरों को आपने किराए पे चढ़ा दिया और हर महीने उससे आप किराया वसूल रहे हैं, तो यह कहलाएगा उत्पादन कोटि की परिसंपत्ति। यानी कि आपके पास खाली पड़ी जमीन थी, वो परिसंपत्ति था, उस पर आपने इमारत बना करके दस कमरे बना दिए, दसों के दसों कमरों को किराए पे चढ़ा करके उससे हर महीने क्या कर रहे हैं, उत्पादन ले रहे हैं, यानी कि किराया वसूल रहे हैं। एक संप, एक एक जो है आप अपना इनकम जनरेट कर रहे हैं, तो यह क्या कहलाएगा, उत्पादन कोटि की परिसंपत्ति। ठीक है, अब ध्यान समझिएगा, इसी से यह सारा डेफिनेशन आपका क्लियर हो जाएगा। राजस्व प्राप्तियां, ऐसा सार्वजनिक आय जिससे सरकार के न तो वित्तीय देनदारियों पर कोई प्रभाव पड़ेगा और न ही परिसंपत्तियों पर कोई प्रभाव पड़ेगा, राजस्व प्राप्ति कहलाएगा। पूंजीगत प्राप्तियां, ऐसा सार्वजनिक आय जिससे सरकार के वित्तीय देनदारी में वृद्धि होगी तथा परिसंपत्तियों में कमी होगी, यह कहलाएगा आपका पूंजीगत प्राप्तियां। ठीक है, अभी हम शुरू के दो वर्ड पर ध्यान दे रहे हैं। ठीक है, राजस्व प्राप्तियां, ऐसा सार्वजनिक आय जिससे न तो सरकार के वित्तीय देनदारियों पर कोई प्रभाव पड़ेगा और न ही परिसंपत्तियों पर कोई प्रभाव पड़ेगा। जैसे कि मान लीजिए जब आप छोटे थे, बचपन में आपके घर कोई मेहमान मिलने के लिए आए, आपके परिवार वालों से मिलने के बाद वो वापस लौटने लगे। वापस जाते समय उन्होंने अपने जेब से निकाल करके सौ रुपए आपको दिए, उस सौ रुपए को आपने जेब में रख लिया। ठीक, अब इसे ध्यान समझिएगा, वो इस डेफिनेशन को हम इससे रिलेट करेंगे। मेहमान ने जो आपको सौ रुपए दिया, सौ रुपए आपने जेब में रखा, तो क्या भविष्य में इस सौ रुपए को आपको मेहमान को लौटाना है क्या? मेहमान ने आपको परमानेंट रखने के लिए दे दिया, ये आपका हुआ। तो यहां पर कोई लेन देन हो रहा है क्या? यानी कि मेहमान ने दिया, भविष्य में आपको वापस करना है? नहीं। तो यहां पे लेन देन यहीं पे समाप्त, यानी कि वित्तीय देनदारियों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा, वित्तीय देनदारियां वहीं पे समाप्त हो गई।
मेहमान ने आपको पैसे दिए, पैसे के बदले में आपने अपने पास से कोई सामान दिया क्या? नहीं दिया, यानी कि परिसंपत्तियों पर भी कोई प्रभाव नहीं पड़ा। तो ऐसा सार्वजनिक आय जिससे सरकार के न तो वित्तीय देनदारियों पर प्रभाव पड़ेगा और न ही परिसंपत्तियों पर कोई प्रभाव पड़ेगा, तो इसे कहा जाता है आपका राजस्व प्राप्ति या राजस्व आय। पूंजीगत प्राप्तियां या पूंजीगत आय, ऐसा सार्वजनिक आय जिससे सरकार की वित्तीय देनदारियों में वृद्धि होगी और परिसंपत्तियों में कमी होगी। जैसे कि मान लीजिए आपको एक टीवी लेना है, आपका बजट है चालीस हजार का, आपके साथ आपका एक दोस्त गया और आपको पचास हजार का टीवी पसंद आया, आपके पास चालीस हजार, आपको पसंद आ रहा है पचास हजार का टीवी, आपने अपने दोस्त से दस हजार रुपए उधार ले लिए, दस हजार रुपए उधार लिया कि मैं अगले महीने एक महीने बाद तुझे लौटा दूंगा और दस हजार के बदले तुझे दस परसेंट ब्याज के साथ दस का ग्यारह हजार रुपए दूंगा, लेकिन मुझे अभी ये टीवी लेने दे। अब यहां क्या हो रहा समझिएगा, आपने अपने दोस्त से दस हजार रुपए लिया तो इस लिए हुए पैसे को आपको एक महीने बाद लौटाना भी है, यानी कि यहां पर लेन देन हो रहा है, आज लिया कल लौटाना है। तो सरकार के वित्तीय जो आपके देनदारियां है उसमें वृद्धि हो रही है, लेन देन बढ़ रहे हैं, और परिसंपत्तियों में कमी का मतलब एक महीने के बाद आप इसी दस हजार का ग्यारह हजार रुपए देंगे दस परसेंट ब्याज के साथ, तो आपके जेब से एक हजार एक्स्ट्रा जा रहा है, यानी कि क्या हो रहा है, परिसंपत्तियों में कमी हो रहा है। तो यह कहलाता है आपका पूंजीगत प्राप्ति या पूंजीगत आय। तो बजट 2021-22 के अनुसार जो राजस्व प्राप्तियां है वो रही उन्यासी हजार तीन सौ पच्चीस करोड़ रुपए, ठीक है, और जो आपका राजस्व प्राप्तियां रही उन्नीस उन्यासी हजार तीन सौ पच्चीस करोड़ रुपए और पूंजीगत प्राप्तियां रही आपका सत्रह हजार आठ सौ बीस करोड़ रुपए, ठीक है, पूंजीगत सत्रह हजार आठ सौ बीस करोड़ रुपए, राजस्व प्राप्तियां रही आपके उन्यासी हजार तीन सौ पच्चीस करोड़ रुपए, ठीक। अब देखिए इस राजस्व प्राप्तियों को फिर से दो पार्ट में बांटा गया है, एक है कर राजस्व, दूसरा है गैर कर राजस्व। नाम से ही स्पष्ट है, कर राजस्व सरकार को जो टैक्स से, करों के माध्यम से जो इनकम होती है वो कहलाता है कर राजस्व। गैर कर राजस्व, यहां पे वर्ड पे ध्यान दीजिएगा, गैर, गैर का मतलब करों के अलावा, टैक्स के अलावा अन्य माध्यमों से जो सरकार को जो आय होती है, जो प्राप्तियां होती है, वो कहलाता है गैर कर राजस्व। कर राजस्व सरकार को जो टैक्स से, जो करों से जो आय होती है वो कर राजस्व। गैर कर राजस्व सरकार को करों के अलावा, टैक्स के अलावा अन्य माध्यम से जो आपकी इनकम होती है वो कहलाएगा गैर कर राजस्व, ठीक है। अगर इसके हम कुछ एग्जाम्पल देखें तो ध्यान समझते हुए चलिएगा। देखिए यहां पर कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं, जैसे कि निगम कर, आय कर, उत्पाद शुल्क, सेवा शुल्क, सीमा शुल्क, भू राजस्व कर, बिक्री कर, पूंजी कर, विद्युत कर। ये आपके कुछ कर राजस्व के टैक्स से होने वाले इनकम को बता रहा है, ठीक है। ये कुछ एग्जाम्पल है। इसे अगर हम और क्लासिफाई करें तो एक होता है आपका अप्रत्यक्ष कर और दूसरा होता है आपका प्रत्यक्ष कर। अप्रत्यक्ष कर ऐसे कर जो कि लगाती तो केंद्र सरकार है लेकिन वसूलती राज्य सरकार है, जैसे कि निगम कर, आय कर, उत्पाद शुल्क, सेवा शुल्क, सीमा शुल्क। ये ऐसे टैक्स है जिसे लगाती केंद्र सरकार है, वसूलती राज्य सरकार है, ये कहलाता है आपका अप्रत्यक्ष कर यानी कि इनडायरेक्ट टैक्स।
एक होता है प्रत्यक्ष कर, ऐसा कर जिसे लगाती तो राज्य सरकार है और वसूलती भी राज्य सरकार है, यह कहलाता है आपका प्रत्यक्ष कर यानी कि डायरेक्ट टैक्स। जैसे कि भू राजस्व कर, बिक्री कर, पूंजी कर, विद्युत कर, ये ऐसे टैक्स है जिसे लगाती भी राज्य सरकार है, वसूलती भी राज्य सरकार है, तो यह है आपका प्रत्यक्ष कर यानी कि डायरेक्ट टैक्स। ठीक है, तो यह है सरकार को टैक्स यानी कि करों के माध्यम से होने वाली आय। तो सरकार को वर्ष 2021-22 में करों के माध्यम से 48,425 करोड़ रुपए की आय हुई, यह है कर राजस्व। ठीक, जबकि करों के अलावा अन्य माध्यम से सरकार को जो इनकम हुई वो है 30,900 करोड़ रुपए, 30,900 करोड़ रुपए। ठीक, ध्यान दीजिएगा, पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में इस साल इस कर राजस्व में आपके 17.11% की वृद्धि हुई। ये कर राजस्व काफी इंपॉर्टेंट है, इससे आंकड़े पूछे जा रहे हैं पिछले 2-3 सालों में। ठीक है, ये जो 48,425 करोड़ है इसको भी याद रखना है। पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में आपके 21-22 में 17.11% की वृद्धि हुई, ये भी याद रखना है। और सर्वाधिक योगदान याद रखिएगा, ध्यान समझिएगा, राज्य का स्वयं का कर राजस्व है आपका 53.17%। जैसे कि मैंने आपको बताया, एक होता है आपका अप्रत्यक्ष कर, दूसरा होता है प्रत्यक्ष कर। अप्रत्यक्ष कर जिसे लगाती केंद्र सरकार है, वसूलती राज्य सरकार है। प्रत्यक्ष कर जिसे लगाती राज्य सरकार है और वसूलती भी राज्य सरकार है। ये क्या हुआ? राज्य का स्वयं का कर, ठीक है, राज्य का स्वयं का कर राजस्व। तो क्या कहा जा रहा है, ये जो कर राजस्व है इसमें जो सरकार का जो स्वयं का कर राजस्व है उसकी भागीदारी सर्वाधिक है। यानी कि जो केंद्र लगाई और राज्य वसूली, उससे ज्यादा जो राज्य लगा करके राज्य ही वसूल रहा है उसका हिस्सेदारी सर्वाधिक है। तो ध्यान दीजिएगा कि इस कर राजस्व में सर्वाधिक भागीदारी राज्य का स्वयं का कर राजस्व का है, यानी कि जिसे वो खुद लगा करके खुद वसूल रही है उसका सर्वाधिक योगदान है। कितना परसेंट? 53.17%। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका गैर कर राजस्व। गैर कर राजस्व से सरकार को कितनी आय हुई? आपका 30,900 करोड़ रुपए, यानी कि करों के अलावा अन्य स्रोतों से, अन्य माध्यम से जो सरकार को आय हुई वो है ये, जिसमें पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में 14.47% का इंक्रीमेंट हुआ। पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में आपके वर्ष 2021-22 में 14.47% की वृद्धि दर्ज की गई। अब ये गैर कर राजस्व क्या है, इसे ध्यान समझते हुए चलिएगा। जैसे कि निवेशों से प्राप्त लाभांश, जैसे मान लीजिए सरकार के पास एक खाली पड़ी हुई जमीन है जिस पर सरकार ने आज से 5-6 साल पहले एक ताप विद्युत संयंत्र स्थापित किया और उस ताप विद्युत संयंत्र से बिजली का उत्पादन करके आसपास के पड़ोसी राज्यों को बेच दिया और बेचकर से उससे उन्होंने बेचने के बदले में उसके एवज में उन्होंने पैसा लिया। सरकार बिजली बेच करके पैसे ले रही है आसपास के राज्यों से, ठीक। तो ये सरकार ने क्या किया था, अपने ही जमीन पर, खाली पड़ी हुई जमीन पर इन्वेस्टमेंट यानी कि निवेश किया था और उससे क्या प्राप्त हो रहा है, उसे लाभ प्राप्त हो रहा है, लाभांश प्राप्त हो रहा है। जैसे कि हमने एग्जांपल देखा था, आपके पास खाली पड़ी जमीन है जिसके ऊपर आपने इमारत बनाया, 10 कमरे बनाए, दसों के दसों कमरों को आपने क्या किया, उस पर उसे जो है किराया पे दे दिया, तो इससे क्या हो रहा है, इनकम जनरेट हो रहा है। तो यही है निवेशों से प्राप्त लाभांश। नेक्स्ट है ब्याज प्राप्तियां। ब्याज प्राप्तियां यानी कि सरकार जो है अलग अलग योजनाओं के माध्यम से रोजगार योजनाओं में ऋण देती है, इसके अलावा किसानों को ऋण देती है। अल्पकालीन ऋण हमारे प्रदेश में जीरो परसेंट पे दिया जाता है, लेकिन लेकिन बड़े किसानों को, मध्यम और बड़े किसानों को कुछ एक या दो परसेंट ब्याज पर उन्हें ऋण दिया जाता है। तो सरकार जो ऋण वितरित करती है, उस ऋण के एवज में जो ब्याज आते हैं वो ब्याज प्राप्ति है, ये करों के अलावा करों के अतिरिक्त प्राप्त हो रही है सरकार को। एक है आपका अनुदान, जो कि अंतर्राष्ट्रीय संगठन से यानी कि वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ से जो सरकार को अनुदान मिलते हैं, जैसे कि विश्व बैंक हमारे प्रदेश में कुपोषण अभियान पर फंड देती है, ठीक है, कुपोषण अभियान से लड़ने के लिए फंड देती है, तो वो कहलाएगा अनुदान। अनुदान का मतलब क्या होता है? एक होता है ऋण एवं उधार और दूसरा होता है अनुदान। ऋण का मतलब या ऋण या उधार का मतलब, जैसे कि किसी ने आपको पैसे दिए, उस पैसे को आपको भविष्य में लौटाने हैं और कुछ ब्याज के साथ लौटाना है, तो यह कहलाएगा उधार या ऋण। अनुदान का मतलब यानी कि किसी ने आपको पैसे दिए और ये पैसे आपको भविष्य में लौटाने नहीं है, ये पैसे आपके हुए, तो ये कहलाएगा आपका अनुदान, ठीक है। तो ये अनुदान, केंद्रीय अनुदान यानी कि केंद्र सरकार समय समय पर राज्यों को जो अनुदान देती है उसकी बात हो रही है। अब ध्यान समझिएगा, गैर कर राजस्व में जो आपका 30,900 करोड़ है, इसमें से जो सर्वाधिक योगदान है वो है आपके केंद्रीय अनुदान का, यानी कि केंद्र सरकार जो अनुदान देती है राज्यों को उसका। हमारे पास जो आपका गैर कर राजस्व है 30,900 करोड़ रुपए, उसमें से लगभग सत्तर percent, seventy point zero six zero six percent जो आपका हिस्सा है यह है आपका केंद्रीय अनुदान, ठीक है, केंद्रीय अनुदान का है, इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना है, ठीक। अब देखिए यहां है कुल व्यय, कुल व्यय कितना है सत्तानवे हजार एक सौ छह करोड़ रुपए। इसे दो पार्ट में बांटा गया है, राजस्व व्यय, पूंजीगत व्यय। राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय का मतलब क्या होता है? राजस्व व्यय ऐसा सार्वजनिक व्यय जिसमें किसी भी प्रकार के उत्पादन कोटि की परिसंपत्ति का सृजन नहीं होता। ऐसा राजस्व व्यय जिसमें किसी प्रकार की उत्पादन कोटि की परिसंपत्ति का सृजन नहीं होता, राजस्व व्यय कहलाता है। पूंजीगत व्यय ऐसा सार्वजनिक व्यय जिसमें उत्पादन कोटि की परिसंपत्ति का सृजन होता है, वो कहलाता है आपका पूंजीगत व्यय, ठीक है। देख लीजिए, अच्छा हमने पूंजीगत प्राप्तियों पर ध्यान नहीं दिया ना, देखिए ध्यान समझिएगा, पूंजीगत प्राप्तियां क्या है, कितना है, 17,820 करोड़ रुपए। इसमें जो है आपके उधार व ऋण को दर्शाया जाता है। ऐसा सार्वजनिक आय जिससे सरकार की वित्तीय देनदारियों में वृद्धि होगी और परिसंपत्तियों में कमी होगी, जैसे कि उधार या ऋण। हमारे प्रदेश में जो है सरकार राजीव गांधी किसान न्याय योजना के अंतर्गत 2500 रुपए प्रति क्विंटल की दर से धान की खरीदी कर रही है, ठीक है, लेकिन सरकार के खजाने में उतना पैसा नहीं है। इसके लिए सरकार क्या करती है, आरबीआई से ऋण लेती है और आरबीआई हमारे छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट को ऋण देगा, ठीक है। तो ये जो आपका जो ऋण है ये छत्तीसगढ़ सरकार के खजाने में आया। अभी तो खजाने में आया, सरकार की आय हुई ना, सरकार के खजाने में आ रहा है, मतलब सरकार की आय हुई, भले वो ऋण या उधार क्यों ना हो, ठीक। तो ये है आपका पूंजीगत प्राप्तियां। आरबीआई ने लोन दिया, ऋण दिया, उसके एवज में सरकार ब्याज तो देगी, लेकिन अभी वर्तमान में जो जो आरबीआई ने जो ऋण दिया वो ऋण के कारण अभी सरकार के जेब में पैसा आया ना, सरकार के खजाने में पैसा आया।
तो ये ऋण और उधार से जो पैसे आते हैं वो कहलाते हैं आपके पूंजीगत प्राप्तियां, जिसमें वित्तीय देनदारियों में वृद्धि होगी और परिसंपत्तियों में कमी होगी, क्योंकि ब्याज देना पड़ेगा। वित्तीय देनदारियां मतलब पैसा लिया है तो देना देना भी पड़ेगा, तो यह है आपका पूंजीगत आय। ठीक है, अब देखिए हम देख रहे थे राजस्व आय, राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय। राजस्व व्यय ऐसा सार्वजनिक व्यय जिसमें किसी प्रकार के उत्पादन कोटि की परिसंपत्ति का सृजन नहीं होता। पूंजीगत व्यय ऐसा सार्वजनिक व्यय जिसमें उत्पादन कोटि की परिसंपत्ति का सृजन होता है। ध्यान समझिएगा, राजस्व व्यय को दो पार्ट में बांटा गया है, एक है योजनागत व्यय, दूसरा है गैर योजनागत व्यय। नाम से ही स्पष्ट है, योजनागत व्यय यानी कि सरकार योजना बना करके अगर खर्च करेगी तो यह कहलाएगा आपका योजनागत व्यय। ठीक है, सरकार योजना बना करके अगर खर्च करती है तो यह कहलाता है योजनागत व्यय। गैर योजनागत व्यय यानी कि सरकार बिना किसी योजना के खर्च करती है तो यह कहलाएगा गैर योजनागत व्यय। ध्यान समझिएगा, जैसे कि सरकार जो है इंदिरा वृद्धावस्था पेंशन योजना के अंतर्गत आपका पैसा देती है, सहायता राशि प्रदान करती है। इसके अलावा जो आपका निशक्त जन पेंशन योजना के अंतर्गत, मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना के अंतर्गत जो सरकार पैसे देती है, सहायता राशि देती है, वो सभी के सभी योजनागत व्यय के अंतर्गत आएगा। यानी कि सरकार को पता है कि उसका पैसा कहां और कितना खर्च होने वाला है। हर एक योजना के अंतर्गत पंजीकृत लोगों के आंकड़े सरकार के पास रहते हैं, तो हर जो पंजीकृत लोग हैं उनमें से हर एक व्यक्ति को कितना पैसा जाएगा और कुल कितनी राशि जाएगी यह सरकार को पता है। यानी कि सरकार योजना बना करके इसमें पैसे व्यय कर रही है, पैसे खर्च कर रही है, तो यह कहलाएगा योजनागत व्यय। जैसे कि सरकार की योजनाएं, मुख्यमंत्री कन्यादान, मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना या कन्यादान योजना, वैसे ही साक्षरता एवं गरीबी, पढ़ाई लिखाई और गरीबी उन्मूलन में जो सरकार खर्च करती है, ठीक है, योजनाओं के अंतर्गत इंदिरा गांधी वृद्धावस्था पेंशन योजना, निशक्त जन पेंशन योजना। तो जो पेंशन योजना है, जो सरकार जो आपका जो खर्च कर रही है, इसमें सरकार के पास आंकड़े है, डाटा है, पंजीकृत लोगों की संख्या है, सरकार को पता है कि कहां कितना खर्च होगा। वहीं गैर योजनागत व्यय, इसमें सरकार को पता ही नहीं है कि कहां कितना खर्च होगा। जैसे कि ब्याज अदायगी, सरकार ने ऋण लिया आरबीआई से और समय समय पर आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी चेंज होते रहती है और ब्याज के परसेंटेज चेंज होते रहते हैं, तो ब्याज अदायगी परसेंटेज चेंज हो रहा है तो ये जो है अनएक्सपेक्टेड रहता है। दूसरा, सब्सिडी, सरकार जो है उर्वरकों पे सब्सिडी देती है, सरकार सिलेंडरों पे सब्सिडी देती है, उपभोक्ता करता सिलेंडर जो है आपके गैस चूल्हा सिलेंडर के उपयोग करने वालों की संख्या लगातार बढ़ रही है। एक साल में खेती किसानी में कितने उर्वरक यूज होंगे ये सरकार को नहीं पता, तो इसमें जो सब्सिडी देती है इसके आंकड़े सरकार के पास एकदम एग्जैक्ट डाटा नहीं होता।
प्रतिरक्षा सेवा, ये तो आपका केंद्र का विषय है, प्रतिरक्षा। जैसे कि मान लीजिए, जैसे कि चीन ने हमारी भारत की सीमा के समीप ला करके अपनी सेना की एक विशाल टुकड़ी वहां पर बैठा दी, तो ये एक प्रकार का इमरजेंसी का कंडीशन है। तो सरकार क्या करेगी, तुरंत भारतीय सेनाओं को वहां पर भेजेगी, तुरंत भेजेगी। तो वहां पर कितने सेना को भेजे भेज रही है, उनके रहने का, खाने का, पीने का, देखरेख का, ये सारा खर्चा आपके प्रतिरक्षा के अंतर्गत आएगा। ये अचानक से होने वाले खर्चे हैं। एक है आपका आपातकालीन सेवाएं, जैसे कि बाढ़ आ गया, भूकंप आ गया, भूस्खलन हो गए, ये अचानक से आने वाली आपदाएं हैं। जैसे कोरोना आ गया, तो इसमें सरकार को पता था कि, कि, कि कोरोना वायरस आने वाला है? नहीं पता था, लेकिन सरकार अपने नागरिकों को बचाने के लिए खर्च कर रही है। उस समय जो है सरकार के पास आंकड़े नहीं रहेंगे कि कोरोना के मरीज कितने आ रहे हैं, मतलब कोरोना के आने वाले समय में कोरोना के मरीज कितने होंगे, ये सरकार को एग्जैक्ट नहीं पता, लेकिन सरकार इसमें खर्च करेगी। वो कहता है आपका गैर योजनागत व्यय, ठीक, इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना है। और नेक्स्ट है आपका पूंजीगत व्यय। पूंजीगत व्यय यानी कि सरकार के द्वारा किया जाने वाला ऐसा सार्वजनिक व्यय जिससे उत्पादन कोटि की परिसंपत्ति का सृजन होता है, जिसमें निवेश और भूमि अधिग्रहण आता है। निवेश का मतलब जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपका मंडवा तेंदुभाटा ताप विद्युत संयंत्र 2016 में स्थापित किया गया था। 2016 में स्थापित किया गया मंडवा तेंदुभाटा ताप विद्युत संयंत्र सरकार के द्वारा किया गया निवेश है, ठीक है। इस निवेश से इस मंडवा तेंदुभाटा संयंत्र, देखिए मंडवा तेंदुभाटा संयंत्र के दो यूनिट स्थापित किए गए थे, एक यूनिट बंद है, एक यूनिट चल रहा है। उस एक यूनिट से जो बिजली का उत्पादन हो रहा है सरकार उसको बेच रही है तेलंगाना को, लेकिन तेलंगाना सरकार पैसा नहीं दे रही है। अभी हम ये सारी चीजों से दूर रहेंगे, बस इतना ध्यान रखिए। मंडवा तेंदुभाटा ताप विद्युत संयंत्र से आपका विद्युत का उत्पादन हुआ और विद्युत बेचा गया तेलंगाना को, और इसके एवज में तेलंगाना से पैसा लिया गया, यानी कि सरकार ने निवेश किया है जिसके एवज में सरकार को पैसा मिलेगा। भूमि अधिग्रहण, सरकार के पास जो आपका भूमि है, जो अधिग्रहित भूमि है, उस पर जो है सरकार उसे पट्टा वितरित करेगी, कुछ आपके उद्योग स्थापित करने के लिए पट्टा देगी, लीज पर जमीन देगी, ये कहलाएगा भूमि अधिग्रहण, ठीक है। तो ये आंकड़ों को आपको थोड़ा सा याद रखना है। तो सरकार को, सरकार का जो आपका राजस्व व्यय रहा 2021-22 में वो था तिरासी हजार सत्ताईस करोड़ रुपए, जबकि पूंजीगत व्यय रहा आपका तेरह हजार आठ सौ उनचालीस करोड़ रुपए, ठीक, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। देखिए ये गैर योजनागत व्यय के अंतर्गत आपका ब्याज अदायगी इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान समझिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक गैर योजनागत व्यय है? उसमें तीन चार व्यय दर्शाता है और उसमें एक ऑप्शन रहता है ब्याज अदायगी, तो यही आंसर है। दो बार पूछा गया प्रश्न है, ब्याज अदायगी किस प्रकार का व्यय है? गैर योजनागत व्यय है, ठीक, इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। आंकड़ों पर ध्यान देना है, कर राजस्व के आंकड़ों पर ध्यान देना है, इस कर राजस्व से क्वेश्चन पूछेगा, ठीक। अब देखिए ध्यान समझिएगा, यह है आपका बजट अनुमान 2021-22, 2021-22 का आपका बजट अनुमान है, जिसमें सरकार को जो राजस्व प्राप्तियां हुई वो हुआ आपका उन्यासी हजार तीन सौ पच्चीस दशमलव चार दो करोड़ रुपए, जबकि राजस्व व्यय हुआ तिरासी हजार सत्ताईस दशमलव पांच पांच करोड़ रुपए। ठीक है, ये रहा आपका राजस्व व्यय। अब ये दोनों को माइनस करेंगे तो ध्यान समझिएगा, यहां पर अगर प्लस आता तो यह कहलाता आपका राजस्व आधिक्य, आधिक्य, लेकिन यहां पर माइनस आ रहा है तो यह कहलाएगा आपका राजस्व घाटा। तो वित्तीय वर्ष 2021-22 में सरकार का जो राजस्व घाटा है वो है आपका 3702.13 करोड़ रुपए। ठीक है, ये जो आपका राजस्व प्राप्तियां है, ठीक है, राजस्व प्राप्तियों में जो अनुमानित वृद्धि हुई है वो पिछले वर्ष की तुलना में 16.07% की वृद्धि हुई है। ठीक है, राजस्व प्राप्तियों में ये जो आपका राजस्व प्राप्तियां है, इस राजस्व प्राप्तियों में 16.07% की वृद्धि हुई है। ठीक है, इतना याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका वित्तीय वर्ष 2021-22 में राजस्व प्राप्तियां रही आपके 79,325 करोड़ रुपए, यानी कि 79,325 करोड़ रुपए। देखिए जो आपका पीएससी जो है ये अब क्वेश्चन पूछने का दायरा थोड़ा बढ़ा रहा है, आर्थिक सर्वेक्षण में ही थोड़ा सा और डीप में जाकर क्वेश्चन कर रहा है, तो हमारे लिए सारे आंकड़े इंपॉर्टेंट है, तो हर एक आंकड़े को थोड़ा सा ध्यान समझते हुए चलिएगा। देखिए राजस्व प्राप्तियों में जो है आपका कर राजस्व जो है वो है 48,425 करोड़ रुपए, जबकि गैर कर राजस्व है 30,900 करोड़ रुपए। ठीक है, इस 48,425 करोड़ रुपए के साथ राजस्व प्राप्तियों में इस कर राजस्व का योगदान है 61.05%। ठीक है, यानी कि जो 79,325 करोड़ रुपए में 61.05% कंट्रीब्यूशन किसका है, कर राजस्व का है। ठीक, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। अब देखिए जो कर राजस्व है, केंद्रीय करों से, केंद्रीय करों से जो अंश प्राप्त हुआ, जैसे कि हमने देखा था प्रत्यक्ष कर अप्रत्यक्ष कर, उसकी बात हो रही है, तो केंद्रीय करों से जो राज्य को जो अंश प्राप्त हुआ वो है 22,625 करोड़ रुपए। ठीक है, 22,625 करोड़ रुपए, और इस 22,625 करोड़ रुपए का इस कर राजस्व में योगदान कितना है, 46.83%, जबकि वृद्धि हुई है आपके 20.62% की। ठीक है, 20.62% की वृद्धि हुई है। और स्वयं के करों से, स्वयं के करों का अंश कितना है, 25,750, यानी कि 25,750 करोड़ रुपए, जिसका कर राजस्व में योगदान कितना है, यानी कि राज्य का स्वयं के करों से इस कर राजस्व में योगदान कितना है, 53.17%। ठीक है, देखिए केंद्रीय करों से जो प्राप्त हुआ वो कितना है, 22,675 करोड़ रुपए, जो कि आपका 46.83% है आपके कर राजस्व का, यानी कि टोटल इतने का इतना, कितना परसेंट कवर कर रहा है, 46.83%। और राज्य के जो स्वयं का, यानी कि जो सरकार खुद टैक्स लगाती है, खुद वसूलती है, तो उसमें उसका अंश कितना है, 25,750, यानी कि 25,750 करोड़ रुपए, और ये जो है आपके कर राजस्व में राज्य के स्वयं के करों का अंश कितना है, कितना परसेंट है, 53.17%, जिसमें वृद्धि हुई है 14.19% की। अगर हम गैर कर राजस्व की बात, बात करें तो गैर कर राजस्व में जो केंद्रीय सहायता है उसका अंश रहा 21,650 करोड़ रुपए, जो कि इस गैर कर राजस्व में इस केंद्रीय सहायता का जो हिस्सेदारी है वो है आपका 70.06%, जिसमें वृद्धि हुई है आपके 17.03% की। ठीक है, आंकड़े थोड़े से याद करने में दिक्कत होंगे, लेकिन आंकड़ों से प्रश्न आ रहा है। प्रश्न पूछेगा कि कर राजस्व में राज्यों के स्वयं के करों का योगदान कितना प्रतिशत है, 53.17%। कर राजस्व में केंद्रीय करों का योगदान कितना प्रतिशत है, 46.83%। कर राजस्व में स्वयं के करों का अंश कितना है, 25,750 करोड़ रुपए। ऐसे प्रश्न पूछेगा। ठीक है, तो थोड़ा सा इस पर ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका राजस्व व्यय, ऐसा सार्वजनिक व्यय जिसे सरकार, जिससे जो है किसी प्रकार की उत्पादन कोटि की परिसंपत्ति का सृजन नहीं होता, यह कहलाता है आपका राजस्व व्यय। सरकार का राजस्व व्यय रहा आपका तिरासी हजार सत्ताईस करोड़ रुपए। इसके प्रमुख घटक देखिए, ध्यान समझिएगा, ब्याज अदायगी, पेंशन, वेतन एवं भत्ते, अन्य। ठीक, देखिए सरकार जो है 6,470 करोड़ रुपए ब्याज अदायगी में देती है, पेंशन में 6,580 करोड़ रुपए, वेतन एवं भत्ते में 25,121 करोड़ रुपए और अन्य में तिरालीस हजार आठ सौ पैंतीस करोड़ रुपए। ठीक है, तो देखिए ये जो वेतन एवं भत्ते है उसमें सरकार का सर्वाधिक राजस्व व्यय होता है। ठीक है, सरकार का जो सर्वाधिक राजस्व व्यय है वो वेतन एवं भत्तों में होता है। तो ये रहा आपका छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 का अध्याय 5 लोक वित्त, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, जो हमने फ्लो डायग्राम देखा, ये फ्लो डायग्राम भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक, ये चार्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से कीजिएगा। और साथ ही साथ ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। इस बार जो है ना थोड़ा सा इस सेक्टर से क्वेश्चन ज्यादा आया है कि यानी कि कर राजस्व में स्वयं के करों का योगदान कितना प्रतिशत रहा, कर राजस्व में केंद्रीय करों का योगदान कितना प्रतिशत रहा, कितना अंश रहा, ऐसे क्वेश्चन थोड़े से पूछे गए हैं, तो थोड़ा सा इसे अच्छे से कीजिएगा। ठीक है, आज के लिए इतना ही, बाकी देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। किसी प्रकार का डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।